नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि यदि आप बोर्ड एग्जाम हॉल में परीक्षा देने के लिए गए हैं और वहां पर जाने के बाद आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, लेकिन आपको कोई क्वेश्चंस ऐसे भी हैं जो कि नहीं आ रहे हैं, तो उनके लिए आप क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, जैसा कि आप लोगों को पता है कि बोर्ड एग्जाम, दोस्तों बोर्ड एग्जाम यदि आप class 10th और क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं जो कि इस बार बोर्ड एग्जाम देने जाने वाले हैं, फिर बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। देखिए दोस्तों, क्या मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि जिस प्रश्न का उत्तर आपको ना आता हो तो उसके लिए क्या करें। दोस्तों मान लीजिए आप बोर्ड एग्जाम हॉल में पहुंच गए हैं, आपने कुछ क्वेश्चंस कर लिए हैं, बीच में दो तीन क्वेश्चंस ऐसे भी आ रहे हैं, बीच बीच में अटक रहे हैं जो कि आपको नहीं पता है उनके आंसर। तो दोस्तों ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है जिससे कि आपको जिन जिन प्रश्न का उत्तर ना भी आता हो उसके भी नंबर आपको मिल जाएँ। तो देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि दोस्तों जिस प्रश्न का उत्तर ना भी आता हो उस प्रश्न को भी बेशक आपको करके आना है, छोड़ना तो बिल्कुल भी है ही नहीं। दोस्तों छोड़ना नहीं है आपको क्वेश्चन, आपको करके आना है। दोस्तों मान लीजिए ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, मान लीजिए आपको उसमें का सात नंबर का मान लीजिए पेपर है, मतलब कि सात नंबर का मान लीजिए आपका वो क्वेश्चन है जो कि आप करना चाह रहे हैं बट वो आंसर आपको नहीं आ रहा है। तो अगर आप अपने उसको अपने मन से लिखेंगे, अपनी भाषा में लिखेंगे, राइटिंग ठीक होगी और उतने ही, उतने ही शब्द सीमा का ध्यान रखेंगे तो आपको कुछ नहीं तो पाँच नंबर तो मिल ही जाएगा या फिर चार नंबर तो मिल ही जाएगा। तो दोस्तों लेकिन आप अगर उस क्वेश्चन को छोड़ ही देंगे तो वहाँ पर आपको जीरो नंबर मिलेंगे, एक भी नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों कैसे करना है अब आप ये देखिए, मान लीजिए सब क्वेश्चंस आपने किया, सारे क्वेश्चंस, उसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिनको आपने पढ़ा पर उनके आंसर नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों उन उस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद उसको अपनी भाषा में आराम से समझने की कोशिश कीजिए और आप इस पर मत जाइए कि जो वहाँ पर रट के आए हैं आप घर से वही आप लिखें, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी क्वेश्चन आप पढ़ें उससे रिलेटेड कोई भी शब्दावली अगर आपको ध्यान में आती है, उससे रिलेटेड कुछ भी अगर आपको समझ में आता है, कोई भी थ्योरी, कुछ भी टॉपिक, तो अपने मन से बना बना के बना बना के उतने ही शब्द सीमा में आपको लिख देना है उतना ही आंसर, ताकि लगने लगे कि हाँ ये आंसर है। क्योंकि दोस्तों बोर्ड एग्जाम के पास, बोर्ड एग्जाम में जो कॉपी चेक करते हैं बोर्ड एग्जामिनर, तो उनके पास उतना ज़्यादा टाइम नहीं होता है कि आपको एक एक क्वेश्चन को चेक करेंगे अच्छे से, एक एक आंसर को चेक करेंगे, एक एक वर्ड को देखेंगे। तो दोस्तों वो ऊपर ऊपर से देखते हैं, अगर आपका क्वेश्चन का आंसर सही है तो आपको अच्छे खासे नंबर दे देते हैं। तो दोस्तों कोशिश कीजिएगा आप ऐसे ही पेपर को करके आइएगा और कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों माइनस मार्किंग नहीं होती है कि आप कर देंगे तो कट जाएगा। आप अगर कर देंगे क्वेश्चन तो उसमें भी आपको अच्छा खासा नंबर मिलेगा, ऐसा नहीं है कि आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।